Welcome to Learner Bee. I am Shivani Chauhan, class 7th Maths, chapter 6, Triangle and its Properties. Exercise 6.5 का हम देखने वाले हैं क्वेश्चन 6 7 8। तो क्वेश्चन नंबर 6 में हमें बोला गया है कि एक Triangle है पी क्यू आर, इसमें एंगल क्यू जो है वो है 25 डिग्री का और एंगल आर जो है वो है 65 डिग्री का। हमें बताना है ये जो स्टेटमेंट, ये तीन स्टेटमेंट गिवन हैं, ये ट्रू है या फिर फॉल्स हैं। तो बेसिकली हम लोगों को लगा के देखना है पाइथागोरस थ्योरम। तो हमें ये पता है कि सारे एंगल्स का जो सम होता है ना Triangle के, वो 180 डिग्री होता है। तो हमें क्या लिखना है, sum of all angles of a triangle is 180 degree. तो इसका मतलब 25 डिग्री प्लस 65 डिग्री और ऊपर वाला क्या है, एंगल पी, इन सब का सम जो होगा वो 180 डिग्री होगा। 25 और 65 को जब हम ऐड करते हैं तो वो बनता है 90। अब एंगल पी की क्या वैल्यू आ जाएगी, एंगल पी की वैल्यू आएगी 180 माइनस 90। तो एंगल पी क्या आ गया, एंगल पी आ गया 90 डिग्री। ठीक है, एंगल पी 90 डिग्री आ गया। तो यहाँ पर हम लोग अगर लिख दें 90 डिग्री तो वो ठीक हो जाएगा। ठीक है, अब देखो हमें लगानी है पाइथागोरस थ्योरम। तो पाइथागोरस थ्योरम अगर मैं लगाऊं और मैं इनको फ़िलहाल भूल जाऊं, तो पाइथागोरस थ्योरम के अकॉर्डिंग जो साइड सामने वाली होती है, 90 डिग्री के सामने वाली जो साइड होती है वो साइड होती है हाइपोटेन्यूज। तो यहाँ पर हमारी पाइथागोरस थ्योरम के अकॉर्डिंग आएगा क्यू आर स्क्वायर किसके बराबर होगा, Q P square plus P Q, sorry P R square. क्यों ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि जो 90 डिग्री के सामने वाली साइड होती है ना वो हाइपोटेन्यूज होती है, और हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर होता है बेस स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर के स्क्वायर के बराबर। इतनी बात समझ में आई। अब ये वाला स्टेटमेंट तीनों में से जो भी है, ये वाला स्टेटमेंट तीनों में से जौन सा वाला भी बन रहा है वो हमारा आंसर है। दोबारा से मैं आपको ये वाला क्वेश्चन समझा रही हूँ। हमें दो एंगल्स गिवन थे, तीसरे वाले एंगल की वैल्यू हम लोगों ने निकाल ली। क्यों निकाल ली? क्योंकि हमें जब भी ये देखना है कि भाई पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई हो रही है या नहीं हो रही है। पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई होती है जब किसी Triangle का एक एंगल 90 डिग्री होता है, और जो वाला एंगल 90 डिग्री होता है ना उसकी जो दोनों वाली साइड्स होती हैं वो एक बेस होती है और एक परपेंडिकुलर होती है, और 90 डिग्री एंगल जहाँ पर बन रहा होता है उसके सामने वाली साइड हाइपोटेन्यूज होती है। और पाइथागोरस थ्योरम होती है हाइपोटेन्यूज का square is equal to base का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। अगर ये, ये वाली कंडीशन जहाँ पर भी फुलफिल हो रही होगी वही वाली कंडीशन ट्रू होगी। तो कहाँ पर हो रही है देखो, ये हमारी हो रही है क्यू आर का square is equals to Q P का स्क्वायर प्लस पी आर का स्क्वायर, मतलब आगे पीछे हो सकता है, ये एक्चुअली सेकंड वाला ट्रू है। तो ये क्या है, क्यू आर का square is equals to P Q का स्क्वायर प्लस आर पी का स्क्वायर। सेम ही बात होगी, आगे पीछे इनको हम लोग कर सकते हैं। तो सेकंड वाला जो स्टेटमेंट है ना वो हमारा ट्रू है और ऑब्वियसली एक ही ट्रू हो सकता है इनमें से, तो फर्स्ट वाला और थर्ड वाला ये फॉल्स हो जाएंगे। होपफुली आप लोगों को क्वेश्चन नंबर सिक्स अच्छे से समझ में आ गया होगा, पाइथागोरस थ्योरम हम लोग कैसे लगाते हैं। क्वेश्चन सिक्स हो गया हमारा। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे। तो क्वेश्चन नंबर सेवन में भी हमें पाइथागोरस थ्योरम ही लगानी है। हमें बोला गया है पेरीमीटर निकालने के लिए रेक्टेंगल का। पेरीमीटर क्या होता है, जो ये वाली साइड होती है ना, ये इन सारी ये सारी की सारी साइड्स का जब हम लोग सम कर देते हैं तो वो पेरीमीटर निकलता है। जैसे कि Triangle है, Triangle की जब आप तीनों साइड्स का सम कर दोगे तो वो Triangle का पेरीमीटर होगा। ये रेक्टेंगल है, रेक्टेंगल का पेरीमीटर कैसे निकलता है, जब आप रेक्टेंगल की सारी की सारी साइड्स को ऐड कर दोगे तो पेरीमीटर का, सॉरी रेक्टेंगल का पेरीमीटर निकल जाता है। और पेरीमीटर का हमारा रेक्टेंगल का फॉर्मूला क्या होता है, two into L plus B. क्यों बना ये फॉर्मूला, क्योंकि दो बार आपने लेंथ को ऐड किया है और दो बार आपने ब्रेथ को ऐड किया है, इसीलिए ही ये फॉर्मूला बना है। तो आइए चलते हैं, क्वेश्चन करते हैं। हम लोगों को दो साइड्स दे रखी हैं और हमें ये पता है कि 90 डिग्री होता है रेक्टेंगल का जो एक एंगल होता है ना वो 90 डिग्री होता है, और जब भी कोई एंगल 90 डिग्री का होता है तो उस पर तो पाइथागोरस थ्योरम लग ही जाती है। तो हमें दो साइड्स गिवन है और 90 डिग्री के सामने वाला जो साइड होती है वही हाइपोटेन्यूज होती है। तो हम लिखेंगे in triangle A B C, A C square is equals to B C square plus A B square by Pythagoras theorem. और 90 डिग्री क्यों आया, क्योंकि भाई ये एक रेक्टेंगल है, रेक्टेंगल का जो साइड वाला एंगल होता है वो 90 डिग्री होता है, ये बात हमें पता होनी चाहिए। चलो ए सी इसका क्या है, डायगोनल है, तो ए सी यानी कि 41 का square, A B, A B यानी कि 40 का स्क्वायर और बी सी यही तो हमें निकालना है। तो 41 का स्क्वायर क्या होगा, आप लोग 41 इंटू फोर्टी वन करके निकाल लीजिए। तो ये होगा वन वन ज़ा वन, वन फोर ज़ा फोर, वन फोर ज़ा फोर और फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, यानी कि one eight one six eight one, one six eight one. Forty तो बहुत ईजी है, फोर्टी का स्क्वायर, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन और दो ज़ीरो। इतना समझ में आ गया।
अब क्योंकि हमें बी सी स्क्वायर की वैल्यू निकालनी है तो ये जो है इक्वल टू से दूसरी तरफ चला जाएगा। One six eight one minus sixteen hundred, ये हमारे पास आ गया। तो वन सिक्स एट वन में से आप सिक्सटीन हंड्रेड को माइनस करोगे तो सिंपल सा आपका एट्टी वन बच जाएगा बी सी स्क्वायर। अब एट्टी वन आ गया तो बी सी का स्क्वायर था, हम रूट लगा देंगे यहाँ पर, ऐसे ही तो सॉल्व करते हैं। और 81 रूट क्या होता है, 81 का रूट होता है 9, क्योंकि नाइन नाइन जा 81 होता है। तो बी सी हमारे पास क्या आ गया, 9 सेंटीमीटर हमारे बी सी की वैल्यू आ गई। अब हम लोगों को निकालना है क्या क्वेश्चन में, फाइंड इट्स पेरीमीटर। आप लोगों को समझ में तो आया है ना। देखो हम लोगों ने क्या किया है, फिर से मैं रिपीट करती हूँ। एक हमारा Triangle है, सॉरी हमारा एक रेक्टेंगल, एक्चुअली रेक्टेंगल में हमें दो साइड गिवन है और हमें इसका पेरीमीटर निकालना है। पेरीमीटर क्या होता है, सारी की सारी जो साइड्स होती हैं ना बाहर वाली, उनका सम, यानी कि ये जो हमारी साइड होती हैं सारी साइड्स का सम हमारा पेरीमीटर होता है। और क्योंकि ये रेक्टेंगल है इसलिए इसका ये वाला एंगल 90 डिग्री ही होगा, ये रेक्टेंगल की प्रॉपर्टी होती है। तो हमने पाइथागोरस थ्योरम लगा दी। पाइथागोरस थ्योरम हम लोगों ने लगाई तो हम कैसे लगाएंगे, इस तरीके से लगाएंगे। ये वाला हमारा हाइपोटेन्यूज होगा, क्यों, क्योंकि जहाँ पर भी 90 डिग्री का एंगल बनता है उसके सामने वाली साइड जो होती है वो हाइपोटेन्यूज होती है। तो हमने निकाल दी 9 सेंटीमीटर। और पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल, रेक्टेंगल का पेरीमीटर क्या होता है, रेक्टेंगल का जो पेरीमीटर होता है वो हमारा होता है उसकी जो ये वाली साइड्स होती हैं इन सब का सम। ये वाली साइड्स हमारी क्या, ये वाली साइड आ गई हमारी 9 और ये थी 40। तो पेरीमीटर रेक्टेंगल का फॉर्मूला होता है two into L plus B. एक साइड थी हमारी 40 और एक आ गई 9, तो ये हो जाएगा 40 प्लस नाइन फोर्टी नाइन, और फोर्टी नाइन इंटू टू हम करेंगे तो टू नाइन ज़ा एटीन, फोर टू ज़ा एट और नाइन, नाइन्टी एट सेंटीमीटर। ठीक है, तो पेरीमीटर रेक्टेंगल का आ गया 98 सेंटीमीटर। ठीक है, तो ये हमारा हो गया आंसर। अब हम देख लेते।